दोस्तों, आप इंटरनेट चलाते होंगे तो आपके मन में अक्सर सवाल आते होंगे कि हम हमेशा इंटरनेट चलाते हैं तो क्या google को भी हमारे बारे में कुछ जानकारियाँ प्राप्त हैं, या फिर google पे को कैसे मालूम चलता होगा, या कोई जानकारी है या नहीं हमारे बारे में, और ये आईपी एड्रेस वगैरह से कैसे ट्रेस किए जाते हैं। कभी-कभी आप देखते होंगे फेसबुक के थ्रू किसी गैंगस्टर को पकड़ा गया ये वगैरह। तो आपके मन में भी कुछ ऐसे ही सवाल आते होंगे कि आपके भी प्राइवेसी पॉलिसी वगैरह कैसी है। तो इस video में हम आपको इसी के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस video को अंत तक देखते रहें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Gharelu Upay. google अपने पास ऑनलाइन चैटिंग करने वालों का सारा डाटा स्टोर रखता है। हालांकि डाटा स्टोर करने का google का मकसद सिर्फ अपने यूज़र के नेचर को पहचानना होता है, लेकिन जब अब तो बात सामने आई है कि उसके अनुसार google ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी में कुछ बदलाव किए हैं। इन बदलाव के तहत google अपने पास रखे डाटा का इस्तेमाल यूज़र के नाम के साथ जोड़ सकता है। प्रो पब्लिक की एक रिपोर्ट के अनुसार google अब दोनों विज्ञापन और कस्टमर्स के डाटा को कुछ महीने पहले हुई इस बदलाव के बदलाव में एक साथ कर सकता है। ये बदलाव नए जीमेल अकाउंट के डिफ़ॉल्ट सेटिंग में शामिल किया जाएगा। जो लोग जीमेल सब्सक्राइबर हैं उन्हें इस बदलाव के लिए हामी देने के लिए ईमेल भेजा जाएगा। 10 साल से ऑनलाइन ऐड देने वाला वाली कंपनी ने अपने ब्राउजिंग के बारे में जो जानकारी एकत्रित की है उसे जब आपके नाम या फ़ोन नंबर से से मिला कर देखा जाए तो ये साफ हो जाएगा कि आपकी पर्सनल पसंद और नापसंद क्या है। google भी ऐसी ही कोशिश कर रहा है। इससे आप लोगों की प्राइवेट क्या चैट करते हैं google के पास इस बात का भी जानकारी होती है। तो आप आगे भी कोई बात करें तो थोड़ा संभल जाएं। तो दोस्तों, आज हमने आपको google की प्राइवेसी पॉलिसी से रिलेटेड कुछ जानकारी दी है। अगर आपको ये video पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे youtube चैनल Gharelu Upay सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ मिलती रहें। video देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।